Hey, welcome you and I am really very glad to see you. You are watching English Depo and uh, this is Pawan me. Dear, आज आप इस क्लास में अपने first chapter the last lesson की समरी को हिंदी में समझेंगे, जानेंगे और इस कहानी को आप केयरफुली सुनेंगे तो आपको अवश्य याद रहेगी और एग्जाम के समय, परीक्षा के समय जो भी क्वेश्चंस आपके सामने आएंगे ना, उनका आप जवाब लिख सकोगे। हम लोग इस क्लास में समरी को पढ़ेंगे, नेक्स्ट क्लास में इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस हैं उन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो जब आपको कहानी याद रहेगी तो आप क्वेश्चंस को भी सम-, क्वेश्चंस के आंसर को भी समझेंगे और आप आसानी से लिख पाएंगे, याद कर पाएंगे। तो I hope आप वीडियो को लास्ट तक देखेंगे और कहानी को गौर से सुनेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। डियर, ये जो हमारा लास्ट लेसन है इसको लिखा है अल्फांसो डॉडेट ने। इसको उस समय में लिखा गया जब फ्रांस में युद्ध चल रहा था जर्मनी से, जर्मन यानी कि प्रशिया से युद्ध चल रहा था और प्रशिया के सैनिकों ने फ्रांस के दो city district Alsace and Lorraine पर कब्जा कर लिया था और उस समय वहां पे आदेश आ गया था कि अब अल्सास एंड लॉरेन की स्कूलों में सिर्फ और सिर्फ जर्मन पढ़ाई जाएगी, फ्रेंच नहीं पढ़ाई जाएगी। इसीलिए इस लास्ट लेसन को लिखा गया कि उस दिन यह लास्ट लेसन था फ्रेंच लैंग्वेज का। अब आगे आप कहानी को सुनिए और आप पूरी की पूरी कहानी को कंठस्थ करिए। मैं आज सुबह स्कूल के लिए लेट से निकला। हमारे टीचर एम हैमेल ने कहा था कि वो हमसे पार्टिसिपल पर प्रश्न पूछेंगे, इसलिए मुझे बहुत डर भी लग रहा था। तो मेरे दिमाग में ख्याल आता है कि मैं आज स्कूल ना जाऊं, क्योंकि बाहर देखा तो दिन बहुत ही वार्म था, सूर्य निकला हुआ था, पेड़ों पर पक्षियां चहचहा रही थी, खुले मैदान में आरा मशीन के पीछे, शामिल के पीछे प्रशियन सोल्जर्स ट्रेनिंग कर रहे थे। ये सब पार्टिसिपल के रूल से बहुत ज्यादा आकर्षक था, इसलिए मैंने सोचा एक बार, लेकिन मैंने अपने इन विचारों का विरोध किया और स्कूल के लिए आगे निकल गया। जैसे मैं टाउन हॉल से गुजरा तो देखा बुलेटिन बोर्ड के सामने भीड़ लगी थी। यह वही बुलेटिन बोर्ड था जहां पिछले दो सालों से सारी बुरी खबरें निकल के आई थी। युद्ध में हारने की खबर, वैकेंसी की खबर सेना में, और का जो भी आ, अधिकारी थे उनके आदेशों की खबर।
तो इसलिए मैंने बिना रुके एक बार सोचा कुछ क्षण के लिए कि यार अब क्या बात हो गई है, क्या न्यूज आ गई। लेकिन मुझे देर हो रही थी तो मैं जल्दी से वहां से निकलने का प्रयास किया। और जैसे मैं निकल रहा था तो एक लोहार था वाकर, अपने शिष्यों के साथ में न्यूज पढ़ रहा था। तो उसने मुझे कमेंट किया, अरे बच्चे इतनी तेज जाने की जरूरत नहीं है, तेरे पास तो बहुत अधिक समय है। अब मैं समझ गया कि वो मेरा मजाक उड़ा रहा है, क्योंकि मैं तो ऑलरेडी लेट था। और मैं कैसे भी हाँफते हुए अपने टीचर एम हैमल के गार्डन में पहुंच गया, यानी कि स्कूल में पहुंच गया। और आपको पता होना चाहिए कि सामान्यतः जब स्कूल शुरू होती है तो स्कूलों के शोर को गलियों तक सुना जा सकता है। सीट के पटकने की आवाजें, चिल्ला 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 करके अपने पाठों को दोहराने की आवाजें, टीचर के रूल पटकने की आवाजें टेबल पर, ये सब गलियों तक सुनाई देती थी। लेकिन आज सब कुछ बिल्कुल शांत था, आज सब कुछ बिल्कुल विचित्र था। मैंने देखा कि सब अपनी अपनी सीट पर बैठे थे। अब मुझे अपनी सीट पर बैठना था, मुझे अपनी सीट पर जाना था, दरवाजा खोलना था, सबके सामने से जाना था। आप सोच सकते हो, कल्पना कर सकते हो मुझे कितना डर लग रहा था, मुझे कितना भय लग रहा था और मैं कितना शर्मिंदगी महसूस कर रहा था। बट वास्तव में ऐसा कुछ हुआ नहीं। जब मैं दरवाजा खोला, हमारे टीचर ने हमें देखा तो बड़े ही दयालुता से उन्होंने कहा कि छोटे फ्रांज, जाओ अपनी सीट पर बैठ जाओ, हम तो तुम्हारे बिना ही क्लास शुरू करने वाले थे। अरे इतना सुन करके तो हमारा हृदय बिल्कुल खुशी से झूम उठा, हम कूद के अपनी सीट पर गए बैठ गए, कुछ भी नहीं देखा, बस अपनी जगह पर गए बैठे। और जैसे ही बैठ करके मैंने देखा तो हमारे टीचर को देखकर मैं एक बार शॉक्ड हो गया, क्योंकि हमारे टीचर ने स्पेशल क्लॉथ्स पहने थे। वो ऐसे कपड़े पहने थे जो स्पेशली वो सिर्फ और सिर्फ प्राइज वितरण के दिन और निरीक्षण के दिन पहनते थे। ग्रीन कोट और अपनी झालरदार शर्ट, साथ में सिल्क की ब्लैक टोपी लगाए थे। सब बिल्कुल एम्ब्रॉयडर्ड था, सब बिल्कुल कढ़ाई किया हुआ था। और ये स्पेशली ये संडे क्लाथ था उनका, या तो फिर वो दो ही दिन पहनते थे, प्राइज वितरण के दिन पहनते थे और इंस्पेक्शन यानी निरीक्षण के दिन पहनते थे। अब ये देख करके मैं एक बार आश्चर्यचकित हो गया कि ये क्या हुआ, मतलब सब कुछ विचित्र का है आज लग रहा है। इतना ही नहीं, जैसे मैं पीछे की सीट पर देखा जो हमेशा खाली रहती थी, तो वहां पर हमारे गांव के कुछ बुजुर्ग लोग आए हुए थे, कुछ बूढ़े लोग आए हुए थे, उसमें पूर्व मेयर भी थे, पूर्व पोस्ट मास्टर भी थे और भी बहुत सारे लोग आए हुए थे और सबके सब बड़ा उदास प्रतीत हो रहे थे। और एक जो हमारे बूढ़े व्यक्ति थे हमारी सीट, हमारे पीछे क्लास में, वो तो अपने साथ में एक पोथी लाए हुए थे, बहुत गंदी हो चुकी थी पढ़ते पढ़ते शायद, और वो उसको अपने घुटने पर रखे थे, खोलकर उसमें अपना चश्मा भी रखे हुए थे। अभी मैं इन सबके बारे में सोच ही रहा था कि हमारे टीचर एम हैमल अपनी चेयर पर बैठ जाते हैं और बहुत ही जेंटल आवाज में, बहुत ही विनम्र आवाज में कहते हैं, वही आवाज जो हम जिस जिसका प्रयोग उन्होंने मेरे से किया था कि बच्चे जाओ अपनी सीट पर बैठ जाओ, यही आवाज में, यही लय में उन्होंने बोला, मेरे बच्चों ये आज अंतिम पाठ है जो मैं आज आप सबको पढ़ाऊंगा।
क्योंकि बर्लिन से आदेश आ गया है कि अल्सास एंड लॉरेन की स्कूल में सिर्फ और सिर्फ जर्मन सिखाई जाएगी, इसलिए मैं आज कल चला जाऊंगा और कल आपके नए टीचर आएंगे और वो आपको जर्मन सिखाएंगे। आज आपका अंतिम फ्रेंच का लेसन है, इसलिए मैं चाहता हूं कि आप सब बहुत ध्यान से क्लास को अटेंड करें, बहुत ध्यान से सुनें। अरे ये वर्ड जैसे ही हमारे टीचर ने बोला, हमारे तो कान खड़े हो गए थे। अभी मुझे समझ में आया क्या बात थी, बुलेटिन बोर्ड के सामने भीड़ क्यों लगी थी। यही वजह थी बुलेटिन बोर्ड के सामने भीड़ लगने का। अभी मैं सोच में पड़ गया कि मेरा अंतिम फ्रेंच लेसन, अभी तो मैं इसको मुश्किल से लिखना सीख पाया था, अभी तो मुझे ज्यादा आया भी नहीं था, और अब मुझे यहीं पे रोक देना पड़ेगा। मुझे बड़ा दुख हो रहा था कि अब मैं आगे इसको नहीं सीख पाऊंगा। और सीखने के लिए मैं कितना बहाना बनाता था, कभी पक्षियों के अंडे ढूंढने चला जाता था, कभी-कभी खेलने चले जाते थे। ये जो किताबें हमारी दोस्त हुआ करती थी, अब ये छूट जाएंगी हमसे। ये हमारे इतिहास की किताबें, ये हमारे ग्रामर की किताबें जो कभी हमें भारी लगती थी ढोने में, अब मैं इनको छोड़ना नहीं चाहता। अरे हमारे टीचर भी हमको छोड़ के चले जाएंगे, ये ख्याल हमारे टीचर के प्रति जो हमारे विचार पहले हुआ करते थे, वैसे हम सब सोचते हैं ना कि ये टीचर कितना खड़ूस है, कितना वो है, ये चला जाए। लेकिन जब ये बात आई कि हमारे टीचर हमसे दूर जा रहे हैं, तो हमारे मन में ये जो विचार थे हमारे टीचर को लेकर के खड़ूसपन का, स्ट्रिक्टनेस का, सब भूल गया मैं, और मैं बहुत उदास हो गया। और अब जाकर के मुझे समझ में आया कि बात यह थी जो हमारे टीचर ने ये स्पेशल क्लाथ पहना हुआ था, स्पेशल ड्रेस पहना हुआ था, हमारे फ्रेंच लैंग्वेज के सम्मान में पहना हुआ था। और ये जो गांव के लोग आए हुए हैं, ये भी हमारे टीचर के सम्मान में आए हुए हैं। अभी मुझे ये बात समझ में आई थी। अब उन लोगों को बहुत कष्ट भी हो रहा था, हमारे गांव के लोगों को भी, और ये उन लोग अधिक समय तक स्कूल गए नहीं थे, और हमारे टीचर के 40 सालों तक की सेवा के लिए ये उनका अपना तरीका था हमारे टीचर को सम्मान देने का। अभी मैं इन सब के बारे में सोच ही रहा था कि हमारा नाम सामने से बुलाया जाता है, और अब मेरा नंबर था पार्टिसिपल का रूल सुनाने को। मैं क्या-क्या नहीं करता उस पार्टिसिपल के रूल को सुनाने के लिए, बिल्कुल साफ-साफ। लेकिन क्या करता, मुझे तो पार्टिसिपल का पी भी नहीं पता था, इसलिए पहले ही वर्ड पे फंस गया। मुझे इतना डर लग रहा था, हमारे दिल की धड़कन बढ़ गई थी। मैं डेस्क को पकड़ करके नीचे मुंडी करके खड़ा हो गया। हमारे टीचर एम एल ने मुझे कहा, बेटे फ्रांज, हम तुमको डांटेंगे नहीं, तुमको खुद ही बुरा फील हो जाएगा। देखो ना क्या है आज, क्या हो गया। हम लोग रोज कहते थे ना हमारे पास बहुत अधिक समय है, हम तो कल सीख लेंगे, और आज देखो इसी बहाने ने हमें कहां से कहां लाके खड़ा कर दिया है। अब तो अल्सास के लोगों के साथ बहुत बड़ी मुसीबत आ गई है कि उनको कल से अपनी, अपनी मातृभाषा सीखनी बंद करनी पड़ेगी।
और यहाँ के लोगों से ऐसा अधिकार छीन लिया जाएगा, यहाँ के लोग सिर्फ और सिर्फ बहाने में हो जाएंगे फ्रेंचमैन, बहाना करेंगे फ्रेंचमैन बनने का, वास्तव में फ्रेंचमैन नहीं होंगे, क्योंकि ना ही ये अपनी मातृभाषा लिख सकते हैं ना बोल सकते हैं। और साथ में ही हमारे टीचर ने कहा कि बेटे फ्रांज, सिर्फ तुम्हारी गलती नहीं है इन सब में, हम सब ने कहीं ना कहीं गलती करी हुई है। तुम्हारे पेरेंट्स भी तो चाहते रहते थे कि तुम किसी मिल में जाओ काम करो, किसी कंपनी में जाके काम करो, पैसा कमाओ। उनकी भी गलतियां हैं, हमारी भी तो गलतियां हैं, क्योंकि हमने भी कभी-कभी अपने फूलों में पानी देने के लिए तुम लोगों को भेज देता था। कभी मुझे मछली पकड़ने जाना होता था तो हम चले जाते थे, क्लास की छुट्टी कर दिया करते थे। तो हम सब ने कहीं ना कहीं गलतियां करी है। और इस तरीके से हमारे टीचर एम हेमेल ने एक चीज से दूसरी चीज तक बात करते गए और फिर उन्होंने बताया कि हमारी फ्रेंच लैंग्वेज सबसे ब्यूटीफुल लैंग्वेज है, सबसे स्पष्ट और तार्किक लैंग्वेज है, इसलिए हमें इसकी अवश्य रक्षा करनी चाहिए, हमें इसको हमेशा पकड़ के रखना चाहिए, हमेशा इसके ज्ञान को रखना चाहिए, क्योंकि जब कभी भी इंसान गुलाम होता है तो उसकी मातृभाषा ही उसके जेल की चाबी के रूप में निकल कर आती है। उसके बाद इतना कहने के बाद उन्होंने ग्रामर की किताब खोली और ग्रामर का पाठ पढ़ाया। आप यकीन नहीं मानेंगे, जो भी उन्होंने पढ़ाया एक एक शब्द मुझे समझ में आ गया। इसके पहले ऐसा नहीं हुआ था। मैंने ना इतने गौर से पढ़ा था, ना हमारे टीचर ने इतने आसानी से पढ़ाया था। मानो ऐसा लग रहा था कि हमारे टीचर वो सब कुछ दे देना चाहते थे, जितना भी उनके पास था, जितना ज्ञान था, वो सब हमारे दिमाग में भर देना चाहते थे। और ग्रामर की क्लास के बाद हम लोगों के लिखने की क्लास शुरू हुई। उन्होंने हम सबको कापियां बांटी। कापियों में बहुत ही सुंदर अक्षरों में गोलाकार में लिखा था फ्रांस अल्सास, फ्रांस अल्सास। ऐसा लग रहा था वे छोटे छोटे झंडे हैं जो कि स्कूल में हर जगह लहरा रहे हैं, और इनको रॉड से हमारी डेस्कों पर लगा दिया गया था। और सब कुछ इतना शांत था कि हमारे स्कूल में, हमारी क्लास में सिर्फ उस समय पेन और पेपर की आवाजें आ रही थी बस। एक बार तो कुछ भंवरे उड़ के भी गए, किसी ने उनको ध्यान तक नहीं दिया। लेकिन फिर कुछ देर बाद मैं देखता हूं कि छत पर कुछ कबूतर कू कू कर रहे थे, बोल रहे थे। अब मेरे दिमाग में ख्याल आता है कि क्या ये जर्मन के लोग कबूतरों से भी जर्मन में ये कू करवाएंगे, जर्मन में बुलवाएंगे, क्योंकि हमारी मातृभाषा तो हमसे छीन ले रहे हैं, तो क्या कबूतरों से भी उनके अधिकार को, उनके भाषा के अधिकार को छीन लेंगे? अभी मैं इन सब के बारे में सोच ही रहा था, फिर मैंने ऊपर देखा हमारे टीचर अपनी चेयर पर बिल्कुल गतिहीन अवस्था में बैठे थे, हर एक चीज को इतना गौर से देख रहे थे मानो सब कुछ अपने दिमाग में फिक्स कर लेना चाहते थे।
क्योंकि 40 सालों तक उन्होंने इसी जगह पर बहुत कुछ किया था, अपना गार्डन लगाया था और जिसको खिड़की से देख सकते थे हम अपनी क्लास के। और इतना ही नहीं, डेस्क और जो बेंच थी वो बिल्कुल स्मूथ हो चुकी थी, कोमल हो चुकी थी यूज होते होते, उन सबको देख रहे थे। यहाँ वो वॉलनट ट्री लगाए थे, अखरोट का पेड़ लगाए थे, वो बहुत लंबा हो चुका था। खिड़कियों से छत तक लता का वृक्ष, लता का पौधा जो था वो खिड़कियों से छत तक पहुंच गया था। ये सब हमारे टीचर के हृदय को तोड़ रहे थे, हमारे टीचर के हृदय को कष्ट पहुंचा रहे थे। इतना ही नहीं, ऊपर के छत पर उनकी बहन बैग पैक कर रही थी, इसकी आवाज भी हमारे टीचर के हृदय को कष्ट पहुंचा रही थी, क्योंकि वो अगले दिन क्लास छोड़ करके चले जाएंगे। लेकिन उनका यह साहस कि वो अंतिम पाठ को भी बहुत ही विनम्रता से, बहुत ही अच्छे से पूरा करना चाहते थे। लिखने के बाद हमारी इतिहास की क्लासेस चली। फिर जो छोटे बच्चे थे उन्होंने बा, बे, बी, बो, बू जैसे अक्षरों को पढ़ा। और फिर हमारे कमरे में जो बुजुर्ग आदमी था, बुजुर्ग बूढ़ा इंसान था, उसने अपना चश्मा पहना, अपनी पोथी उठाई और उसमें से कुछ अक्षरों को पढ़ना शुरू किए। अभी ऐसा लग रहा था जैसे वो रो रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, क्योंकि उनकी आवाजें कप रही थी, उदास भी थे, बिल्कुल ऐसा लग रहा था, हंसी आ रही थी लेकिन रोना भी आ रहा था। और ये अंतिम पाठ कितना यादगार हो गया। लेकिन तभी अचानक से चर्च की घड़ी में बारह बजते हैं और कुछ प्रशियन सैनिक के लौटने की आवाजें खिड़की से अंदर आई। हमारे टीचर एम हैमेल फिर कुर्सी पर खड़े होते हैं और हमने देखा वो बहुत लंबे दिख रहे थे। लेकिन हमारे टीचर ने कहा, मैं मैं ऐसा लग रहा था कुछ कहना चाह रहे हैं, लेकिन वो कह नहीं पा रहे थे। उनके हृदय को कुछ चोट पहुंचा रहा था। तभी वो ब्लैक बोर्ड की तरफ मुड़ते हैं, चाक का एक टुकड़ा उठाते हैं, अपनी पूरी ताकत से वो लिखते हैं ब्लैक बोर्ड में वाई ला फ्रांस, यानी फ्रांस जिंदाबाद। और फिर उन्होंने अपना सर दीवार के तरफ झुका लिया और बिना एक शब्द बोले उदासी से अपने हाथों से इशारा करते हुए कहा, स्कूल समाप्त होती है, अब आप सब जा सकते हैं।
आई होप कि आपको यह कहानी समझ में आई होगी और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जिसमें हम लोग इस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं उनको सॉल्व करेंगे, चाहे वो शॉर्ट हो या लॉन्ग हो। Okay dear, thank you so much for watching. Bye bye, take care of yourself.